एलो फ्रेंड मैं हूं मनीश और आपका स्वागत है मेरे फूड शेनल मनीफूड विला में आज मैं बनाने जा रही हूं सहजन ड्रम स्ट्रिक रेश्पी जो गड़मी के दिनों की बहुत ही अच्छी सब्ची है इसके लिए मैंने लगभग 2-5 इंच के टुक्रों में सहजन क इस तरह से काट लिया है अब हम इसमें आधा चमच नमक डालेंगे और एक ग्लास पानी डालेंगे इसे हमें मेडियम फ्लेम कर गए 5 मिनिट तक पकाना है यह अच्छे से बॉइल हो जाएगा और पक जाएगा इसमें लगभग 5 मिनिट का समय लगेगा इसे हम ढग देंगे और हम दुसरी तैयारी तब तक कर लेते हैं इसके लिए हम एक बरतन लेंगे और इसमें हम कुकिंग ओयल डालेंगे लगभग 3 चमच तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और अब हम इसमें लगभग 1 चमच राई डालेंगे जिसे सर्सो बोलते हैं सर्सो गर्म हो गया है अब हम इसमें इस तरह से टुकड़ों में कटा हुआ अलू डालेंगे यहां पर मैंने दो बरे साइज के अलू लिया है इसे हमें सुनहरा भूरा होने तक भूनना है अब हम इसमें एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें एक छोटा प्याज 5-6 लासुन की कलियां अलगभग 2 चोटे चमच सर्सो डाल कर और थोड़ा सा पानी डाल कर इसका हम पेश्ट तियार कर रहेंगे आलू को बीच बीच में चलाते रहेंगे यह देखिया यह भुनन गया है अब हम इसमें आधा चमच हल्दी पॉड़ डालेंगे ताकि इसका कलर और भी अछा है इसे मिक्स कर लेंगे और हमारा पेस्ट त्यार हो गया है अब हम इसे भी इसमें डाल लेंगे और इसे अच्छे से जिसमें चला लेंगे मिक्स करके अब इसमें थोड़ा सा हम जीरा पॉड़र डालेंगे थोड़ा सा धनिया पॉड़र लगवग आधा चमच लाल मिर्च पॉड़र आप हरे मिर्च का भी इस्तमाल कर सकते हैं आधा चमच नमक ध्यान रहे हैं नमक ठीक से डालें क्योंकि इसके पहले भी हमने सहजन उबानले में नमक का उपयोग किया है इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें पांच मिनट तक मीडियम फ्लेम करके हम भूनेंगे यह देखिए यह देखनें बहुत ही अच्छे लग रहा है इसे बीच बीच में आप चलाते रहें ताकि यह जले नहीं यह लगवग हमारा मसाला भून गया है अब हम इसमें दो छोटे साइज के टोमाटर कटे हुए डालेंगे यह देखिए सहजन बॉइल हो चुका है और अब हम इसको छू कर देख लेंगे हाथ से कि यह अच्छे से पका है कि नहीं पक गया है अब हम गैस को आफ कर देंगे कि अलोग भी तब तक भून गया है इसमें अब हम टमाटर डाल लेंगे कि और इसे भी मिक्स कर लेंगे कि यह देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और यह टेस्ट वाज भी बहुत अच्छा आप इसे जरूर ट्राइ करें यह गर्मियों की दिनों की बहुत अच्छी सबजी है कि आपको मेरी रेश्पी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करें यह देखिए साजन बॉइल हो गया है अब हम उसे आलू में डाल लेंगे मशाले के साथ और इसे भी मिक्स कर लेंगे इसे बस हमें दो मिनिट और पकाना है अच्छे से मिक्स करके हम इसे डखन लगा देंगे और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे आप अपने कमेंट समय कमेंट बॉक्स में जरूर बेजें इसे वापस डख दें यह देखिए सब जीवन कर तयार हो गई है इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी हो गई है अब हम गैस को आफ कर देंगे और अंत में थोड़ा अशा दनिया पाउडर डाल कर दनिया पत्ती शौरी दनिया पत्ती डाल कर इसे मिक्स कर लेंगे यह देखिए चटपटा मसालेदार ड्रम स्टिक रेश्पी तयार है बनकर आप इसे चावल पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं जो बहुत ही अच्छा जूसी बना है कर दो कर दो मिक्स कर दो मिक्स कर दो मिक्स कर दोड़ा है